विजय तिलक की तैयारी। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। यूपी के 2017 के विधानसभा चुनाव की तर्ज पर ही 2022 में भी बीजेपी ने अपना परचम लहरा दिया और अब तैयारी है गद्दी पर एक बार फिर से विराजमान होने की। तो कैसा होगा ये भव्य समारोह, कहाँ होगा, कितने लोग शामिल होंगे, कौन-कौन से मुख्य चेहरे होंगे, कौन-कौन मेहमान होगा, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो जीएफएक्स के माध्यम से समझिए कितना भव्य, कितना आकर्षक और कितना अलग होने जा रहा है योगी का विजय तिलक। 25 मार्च को शपथ ग्रहण होगा। स्मृति उपवन की जगह अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में होगा शपथ ग्रहण समारोह। स्टेडियम में शपथ ग्रहण करने के पीछे की वजह यह है कि बीजेपी इस ऐतिहासिक जीत को भव्य बनाने की कोशिश कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत कई राज्यों के मुख्यमंत्री और बड़ी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता शामिल होंगे। तो सैंतीस साल बाद ऐसा हुआ है कि जब कोई पार्टी लगातार दूसरी बार सरकार बनाने जा रही है, तो बीजेपी इस ऐतिहासिक मौके को भव्य रूप देना चाह रही है। अब ये सवाल है कि आखिर क्यों चुना गया इकाना स्टेडियम, तो चलिए ये भी जानने की कोशिश करते हैं। बीजेपी ने अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम को शपथ ग्रहण के लिए इसलिए चुना है क्योंकि इसमें करीब एक लाख लोग आसानी से बैठ सकते हैं। एक हजार चार पहिया और पांच हजार दोपहिया गाड़ियां इस स्टेडियम के कैंपस के अंदर खड़ी हो सकती हैं। स्टेडियम कैंपस के अंदर अस्थायी हेलीपैड भी बनाया जा सकता है। स्टेडियम के अंदर दो बड़े एलईडी स्क्रीन भी हैं जिससे शपथ ग्रहण को लाइव दिखाया जा सकता है। तो यूपी के कार्यवाहक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के चेहरे पर चुनाव लड़ने वाली बीजेपी को इस बार अकेले 255 और सहयोगियों के साथ मिलकर 273 सीटें हासिल हुई। सीएम के चेहरे की घोषणा बीजेपी ने पहले ही कर रखी है। ऐसे में औपचारिक तौर पर मुख्यमंत्री चुनने की प्रक्रिया के लिए अमित शाह और रघुबर दास लखनऊ में हैं। जानकारी के मुताबिक अपना दल को दो मंत्री पद दिए जाएंगे। अपना दल से आशीष पटेल का मंत्री बनना तय है और निषाद पार्टी के एक मंत्री योगी मंत्रिमंडल में शामिल किए जाएंगे। नए चेहरे के तौर पर स्वतंत्र देव सिंह को योगी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। स्वतंत्र देव सिंह फिलहाल बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष हैं और जीत के तोहफे के तौर पर उन्हें फिर से मंत्रिमंडल में जगह दी जा सकती है। प्रदेश अध्यक्ष बनने से पहले भी वो योगी कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं। इसके अलावा केशव प्रसाद मौर्य, श्रीकांत शर्मा, सिद्धार्थनाथ सिंह, ब्रजेश पाठक, नंदगोपाल नंदी, सूर्य प्रताप शाही, रामपाल वर्मा, आशुतोष टंडन, मोहसिन रजा, अनिल राजभर और संदीप सिंह कैबिनेट में फिर से शामिल किए जाएंगे। बड़े नामों के अलावा देवबंद के ब्रजेश सिंह और दातागंज से राजीव सिंह बबलू को मंत्री बनाया जा सकता है। मथुरा के मार्ग से सात बार के विधायक श्याम सुंदर शर्मा को हराने वाले राजेश चौधरी को भी मंत्री बनाया जा सकता है। पूर्व आईपीएस असीम अरुण और राजेश्वर सिंह के नाम पर भी मंत्री बनने के लिए विचार हो सकता है। जितिन प्रसाद को फिर से मंत्री बनाया जा सकता है। महिलाओं की भागीदारी पहले से ज्यादा है। महिलाओं में बेबी रानी मौर्य, अंजुला महाौर और प्रतिभा शुक्ला का मंत्री बनना तय है। इसके अलावा चार और महिला मंत्री योगी सरकार में हिस्सेदार बनेंगी। इतना ही नहीं, इस बार जातीय और क्षेत्र समीकरणों को भी पूरी तरह साधने की तैयारी है। साथ ही शैक्षणिक योग्यता वाले विधायकों को भी प्राथमिकता मिलेगी। लेकिन जिन पुराने मंत्रियों का प्रदर्शन खराब रहा वो योगी कैबिनेट लिस्ट से बाहर कर दिए जाएंगे, जिनकी जगह कई नए चेहरे दिखाई देंगे।